हेलो दोस्तों, मैं विक्रांत आपका आपके यूट्यूब चैनल vikrant फैक्ट में बार फिर से स्वागत करता हूं। जी दोस्तों, इसमें इस वीडियो में बताने वाले हैं कि हम आपको जो 17000 नई पोस्ट आई है, 17000 नई पोस्ट आई है, क्या इसमें जो नए सी टेट वाले हैं, टेट वाले हैं, इसे इस बार जो सी टेट दे रहे हैं ना, इस बार सी टेट दे रहे हैं और 23 जनवरी को जो यूपी टेट की प्रस्तावित परीक्षा है, यूपी टेट दो हज़ार जो तेईस जनवरी को होगी, तेईस जनवरी वाले क्या इसमें जो पास कर लेंगे तेईस जनवरी वाला पेपर, क्या इसमें वो लोग शामिल हो पाएंगे कि नहीं पाएंगे? मतलब साफ साफ हम ये कहें कि जो नई भर्ती आ रही है सत्रह हज़ार, सत्रह हज़ार में जो नए टेट वाले देंगे तेईस जनवरी को, वो पास कर लेंगे, अगर टेट इसमें शामिल हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे। तो हाँ दोस्तों, यही बात आने वाला हूँ आपको। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा ऐसी जानकारी प्राप्त करने के लिए। चलिए मैं आपको ये सब बता दूँगा। तो पहले बता देते हैं, उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती हुई थी, उसमें से छः हज़ार पोस्ट किसकी वजह से, आरक्षण की वजह से, रिजर्वेशन की वजह से फंस गया था, विवाद हो गया था। तो ये छः हज़ार पोस्ट इसमें अब कैंसिल की, उनका मतलब उनको नियुक्ति पत्र दिया जाएगा छः फरवरी, छः जनवरी को। छः जनवरी को उनको नए साल में छः जनवरी को उनको नियुक्ति पत्र बांटा जाएगा। अब सत्रह हज़ार नई वैकेंसी आई है। जी हाँ, सत्रह हज़ार नई वैकेंसी आई है। सत्रह हज़ार वाले में जो नए टेट पेपर देंगे तेईस जनवरी को, जो तेईस जनवरी को टेट का पेपर देंगे उन सभी को इसमें शामिल किया जाएगा। जी हाँ, जो तेईस जनवरी को नया टेट पेपर देंगे, जो इस बार टेट पेपर देंगे तेईस जनवरी को, डीएलएड वाले या बीटीसी वाले, अगर तेईस जनवरी वाले जो टेट की परीक्षा है, तेईस जनवरी वाले जो टेट की परीक्षा है, अगर वो पास कर लेंगे तो इन सब में उनको मौका दिया जाएगा ये सत्रह हज़ार पोस्ट वाले में। मतलब एक बार हम आपको फिर से बता देते हैं, जो सत्रह हज़ार नई वैकेंसी है, सत्रह हज़ार नई वैकेंसी में उनको भी शामिल होने का मौका मिलेगा जो इस बार तेईस जनवरी की परीक्षा में, तेईस जनवरी जो टेट की परीक्षा है या जो सीटेट की परीक्षा हो रही है, इसमें जो पास हो लेंगे, पास कर लेंगे, उनको नई अध्यापक भर्ती सत्रह हज़ार वाले में अप्लाई करने का मौका मिलेगा। अब छः हज़ार के लिए तो कोई पेपर नहीं होगा, क्योंकि छः हज़ार रिजर्वेशन का है, उनहत्तर हज़ार वाले जो पेपर दिए थे जनवरी में दो हज़ार उन्नीस वाले में, उनको इसमें मौका मिल जाएगा। अब नए के लिए इसमें छः हज़ार कोई मतलब ही नहीं है, जो पुराने वाले हैं उन्हीं को इसमें मौका दिया जाएगा। जो सत्रह हज़ार वाला है, इस बार जो टेट के पेपर दे रहे हैं तेईस जनवरी को दो हज़ार इक्कीस को, बाईस को, तेईस जनवरी दो हज़ार बाईस को जो नए पेपर देंगे, और इसके बाद जो सीटेट का पेपर इस बार दे रहे हैं, इस बार सीटेट जो पास कर लेंगे, इसमें सत्रह हज़ार वाले में उनको मौका मिलेगा। तो ये चीज़ें आपको बताने वाला बताना था हमें, आपको मैं बता चुका हूँ। मतलब आप समझ चुके होंगे इस बार जो सत्रह हज़ार पोस्ट निकल रही है नई शिक्षक भर्ती, सहायक अध्यापक भर्ती एक से पाँच तक के लिए, इसमें वो लोग शामिल हो सकते हैं जो दो हज़ार बाईस में टेट की पेपर तेईस जनवरी को देंगे, पास होने के बाद इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो बस इतना ही आपको बताना था। आप जान चुके हैं कि सत्रह हज़ार वैकेंसी नहीं आई है। बस आज के लिए इतना ही। अगर चैनल वीडियो अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।